आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत हैं प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं दीपा सिंह। सबसे पहले मुख्य समाचार। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू कल भोपाल में सातवें अंतर्राष्ट्रीय धर्म धम्म सम्मेलन का उद्घाटन करेंगी। त्रिपुरा और नागालैंड विधानसभा चुनाव नतीजों में भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनना तय, मेघालय में एनपीपी सबसे बड़ी पार्टी। राज्य विधानसभा में विपक्ष के हंगामे के बाद आज की कार्यवाही कल तक के लिए स्थगित। और इंदौर टेस्ट में भारतीय टीम पर हार का खतरा, ऑस्ट्रेलिया को जीत के लिए महज छिहत्तर रन का लक्ष्य। अब समाचार विस्तार से। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू कल भोपाल में आयोजित सातवें अंतर्राष्ट्रीय धर्म धम्म सम्मेलन का उद्घाटन करेंगी। सांची बौद्ध भारतीय ज्ञान अध्ययन विश्वविद्यालय और INDIA फाउंडेशन द्वारा आयोजित सम्मेलन नए युग में मानववाद के सिद्धांत पर केंद्रित होगा। धर्म धम्म के वैश्विक विचारों को एक मंच प्रदान करने वाले इस सम्मेलन में पंद्रह देशों से साढ़े तीन सौ से अधिक विद्वान शामिल हो रहे हैं। इसमें Bhutan, Mongolia, Sri Lanka, Indonesia, Thailand, Vietnam, Nepal, दक्षिण कोरिया, मॉरिशस, रूस, स्पेन, फ्रांस, अमेरिका और ब्रिटेन की सहभागिता होगी। कुशाभाऊ ठाकरे कन्वेंशन सेंटर में आयोजित तीन दिवसीय सम्मेलन में चार मुख्य सत्रों में पच्चीस विद्वान अपने विषय का निरूपण करेंगे। इसी दौरान पंद्रह समानांतर सत्र भी होंगे, जिनमें सम्मेलन की थीम नए युग में मानववाद का सिद्धांत पर केंद्रित एक सौ पंद्रह शोधपत्र पढ़े जाएंगे। इस सम्मेलन में पहली बार एक अनूठा मंत्री सत्र भी होगा, जिसमें पांच देशों के मंत्री सांस्कृतिक सामंजस्य और विभिन्न विषयों पर चर्चा करेंगे। राज्यपाल मंगूभाई पटेल, मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान, संस्कृति मंत्री उषा ठाकुर भी इस सम्मेलन में सहभागिता करेंगी। त्रिपुरा, मेघालय और नागालैंड में विधानसभा चुनावों की आज मतगणना हुई। अब तक मिले नतीजों में भारतीय जनता पार्टी और उसकी सहयोगी आईपीएफटी त्रिपुरा में सरकार बना रही है। वहीं नागालैंड में सत्तारूढ़ एनडीपीपी भाजपा गठबंधन को स्पष्ट बहुमत हासिल हुआ है। मेघालय में त्रिशंकु विधानसभा की संभावना है। यहां एनपीपी सबसे बड़ी पार्टी बनी है। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI भाजपा की जीत पर रात आठ बजे दिल्ली स्थित पार्टी मुख्यालय पहुंचेंगे और पार्टी कार्यकर्ताओं को संबोधित करेंगे। केंद्रीय नागरिक उड्डयन और इस्पात मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया ने कल पेश किए गए बजट की सराहना की है। श्री सिंधिया ने आज ग्वालियर में आम जनता का बजट बताते हुए कहा कि इसे जनता के चार हजार सुझावों से तैयार किया गया है। उन्होंने कहा कि ग्वालियर स्मार्ट सिटी के माध्यम से चौवन करोड़ चौवालीस लाख रुपए की लागत से निर्मित किया जा रहा अंतर्राज्यीय बस टर्मिनल ग्वालियर के विकास में मील का पत्थर साबित होगा।
भारत सरकार के युवा कार्यक्रम और खेल मंत्रालय के अंतर्गत नेहरू युवा केंद्र द्वारा चार मार्च को धार में युवा उत्सव का आयोजन किया जा रहा है। युवाओं के लिए आयोजित इस उत्सव में प्रतियोगिता और सांस्कृतिक कार्यक्रमों की थीम अमृतकाल के पंच प्रण विकसित भारत के निर्माण, एकजुटता, गुलामी की हर सोच से मुक्ति, नागरिक कर्तव्य और विरासत पर गर्व करें रखे गए हैं। उत्सव को लेकर युवाओं में भारी उत्साह है। नेहरू युवा केंद्र धार के जिला युवा अधिकारी स्वप्निल देशमुख ने बताया कि उत्सव में पंद्रह से उनतीस साल के युवाओं के लिए पांच प्रतियोगिताओं का आयोजन किया जाएगा।
भारत सरकार के युवा कार्यक्रम एवं खेल मंत्रालय अंतर्गत नेहरू युवा केंद्र धार द्वारा युवा उत्सव का आयोजन धार शासकीय स्नातकोत्तर महाविद्यालय के ऑडिटोरियम में 4 मार्च को किया जा रहा है। इस उत्सव में 15 से 29 वर्ष के युवाओं के लिए पांच प्रतियोगिताएं कविता लेखन, पेंटिंग, मोबाइल फोटोग्राफी, भाषण और सांस्कृतिक कार्यक्रम का आयोजन किया जाएगा। उत्सव को लेकर केंद्र द्वारा तैयारियां जोरों पर की जा रही है। युवा उत्सव को लेकर धार जिले के युवाओं में भारी उत्साह है। प्रतियोगिताओं में भाग लेने के लिए ऑफलाइन एवं ऑनलाइन लगातार रजिस्ट्रेशन हो रहे हैं। सैकड़ों युवाओं द्वारा अभी तक रजिस्ट्रेशन करवाया गया है।
ये समाचार आप आकाशवाणी भोपाल से सुन रहे हैं। हमारे समाचारों को अब आप कभी भी और कहीं भी अपनी सुविधा के अनुसार सुन सकते हैं। ये समाचार बुलेटिन यूट्यूब, ट्विटर और फेसबुक पर A I R news Bhopal page पर भी सुने जा सकते हैं। इसके अलावा आप हमारी website news on A I R dot N I C dot I N पर अथवा ए I R news app पर भी समाचार सुन सकते हैं।
ब्रेक के बाद समाचारों में आपका एक बार फिर स्वागत है। राज्य विधानसभा में आज का दिन हंगामेदार रहा। विधानसभा अध्यक्ष गिरीश गौतम ने संसदीय कार्य मंत्री डॉक्टर नरोत्तम मिश्रा के प्रस्ताव पर कांग्रेस विधायक जीतू पटवारी को बजट सत्र की बाकी अवधि के लिए निलंबित कर दिया। कांग्रेस विधायक पर निलंबन की कार्यवाही की कांग्रेस ने जमकर विरोध किया। हंगामे के चलते सदन की कार्यवाही कल सुबह ग्यारह बजे तक के लिए स्थगित कर दी गई। लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला ने कहा है कि प्रत्येक क्षेत्र में महिलाओं की बढ़ती भागीदारी नये भारत का परिचायक है। उन्होंने कहा कि देश में महत्वपूर्ण बदलाव लाने की जिम्मेदारी युवाओं की है। श्री बिरला आज पार्लियामेंट सेंट्रल हॉल में राष्ट्रीय युवा संसद उत्सव एनवाईपीएफ 2023 के भागीदारों को संबोधित कर रहे थे। समआर्थिक बदलाव में युवाओं की भूमिका को लेकर श्री बिरला ने कहा कि देश और वैश्विक मंच पर महत्वपूर्ण बदलाव लाने में देश के युवा महत्वपूर्ण भूमिका निभा रहे हैं। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान के जन्मदिवस पांच मार्च को सभी 413 नगरीय निकायों में निर्मित शिव वाटिका में तेईस हजार तीन सौ साठ पौधे लगाए जाएंगे। मुख्यमंत्री द्वारा इसी दिन लाडली बहना योजना शुरू की जा रही है। नगरीय विकास और आवास मंत्री भूपेन्द्र सिंह ने बताया कि पौधरोपण सुबह आठ बजे से सभी नगरीय निकायों में होगा। उन्होंने कहा कि पौधरोपण की तैयारी कल से शुरू हो जाएगी। स्थानीय प्रजाति के पौधों को प्राथमिकता से लगाया जाएगा।
अब खबर मौसम की। प्रदेश में बदले मौसम और चक्रवाती हवा ने तापमान में गिरावट दर्ज की है। मार्च के पहले ही दिन कल कई शहरों में बूंदाबांदी हुई, वहीं कई जिलों में बादल छाए रहे। मौसम वैज्ञानिकों के अनुसार राजस्थान के दक्षिण पश्चिम हिस्से में चक्रवाती हवा का घेरा बना है। इसके असर से मध्यप्रदेश में भी बादल छा रहे हैं। हालांकि तीन मार्च से ज्यादा शहरों में गर्मी का असर बढ़ जाएगा। बैतूल से हमारे संवाददाता ने बताया कि कल शाम को जिले के कुछ इलाकों में हल्की बूंदाबांदी हुई है। भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच चल रही बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी के तीसरे टेस्ट में भारतीय टीम पर हार का खतरा मंडरा रहा है। मेहमान टीम को छिहत्तर रन का टारगेट मिला है। इंदौर के होलकर स्टेडियम में भारत दूसरी पारी में एक रन पर सिमट गया। भारतीय टीम के ऑल आउट होते ही अंपायर्स ने दिन के खेल की समाप्ति की घोषणा कर दी। इससे पहले दूसरे दिन मेहमान टीम ने एक सौ छप्पन पर चार के स्कोर से अपनी पहली पारी को आगे बढ़ाया और एक सौ सत्तानवे रन पर ऑल आउट हो गई। भारत के लिए रविन्द्र जडेजा के अलावा रविचंद्रन अश्विन और उमेश यादव ने तीन तीन विकेट लिए। दूसरी पारी में भारत की ओर से चेतेश्वर पुजारा ने सबसे ज्यादा उनसठ रन बनाए। अब कुछ समाचार संक्षेप में। जल जीवन मिशन के तहत आगरमालवा जिले के ग्राम ढाबला केलवा में आज स्कूली विद्यार्थियों ने जागरूकता रैली निकाली। अशोकनगर जिला अस्पताल में चार मार्च को निःशुल्क कैंसर रोग निदान शिविर का आयोजन किया जाएगा। दिशा स्कीम के अंतर्गत गुना जिले के भानपुरा में विधिक साक्षरता कार्यक्रम आयोजित किया गया। सीहोर जिले में प्रधानमंत्री श्रम योगी मानधन पेंशन योजना प्रारंभ की गई है। इस योजना के अंतर्गत पंद्रह हजार से कम मासिक आय के श्रमिक पात्र होंगे। मुरैना में हायर सेकेंडरी बोर्ड परीक्षा में चौबीस हजार एक सौ छियासठ परीक्षार्थियों ने हिन्दी का पेपर दिया, जिसमें एक नकलची पकड़ा गया। झाबुआ कलेक्टर रजनी सिंह, पुलिस अधीक्षक अमन जैन जिले के पारा गांव के भगोरिया में शामिल हुए। यहां उन्होंने प्रशासनिक और पुलिस व्यवस्था का जायजा लिया। नेहरू युवा केंद्र द्वारा अंतर्राष्ट्रीय महिला सप्ताह का आयोजन किया जा रहा है। शासकीय भुगतान को सुदृढ़ और सुरक्षित बनाने के लिए नर्मदापुरम जिला कोषालय कार्यालय में दो दिवसीय प्रशिक्षण का कार्यक्रम आयोजित किया गया। तीर्थ दर्शन योजना के अंतर्गत खंडवा से 16 मार्च को कामाख्या तीर्थ के लिए विशेष ट्रेन रवाना होगी। पांच मार्च तक आवेदन जमा किए जा सकते हैं। अंत में मुख्य समाचार एक बार फिर। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू कल भोपाल में सातवें अंतर्राष्ट्रीय धर्म धम्म सम्मेलन का उद्घाटन करेंगी। त्रिपुरा और नागालैंड विधानसभा चुनाव नतीजों में भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनना तय। मेघालय में एनपीपी सबसे बड़ी पार्टी। राज्य विधानसभा में विपक्ष के हंगामे के बाद आज की कार्यवाही कल तक के लिए स्थगित। और इंदौर टेस्ट में भारतीय टीम पर हार का खतरा, ऑस्ट्रेलिया को जीत के लिए महज छिहत्तर रन का लक्ष्य। इस बुलेटिन में इतना ही। दीजिए इजाजत। नमस्कार।